हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग काफी अच्छे हैं और आपकी एग्जाम की प्रिपरेशन भी बहुत अच्छे तरीके से चल रही होगी। तो जैसा कि आपको पता है कि IGNOU ने अपना BCOM का कोर्स जो है वो कम्प्लीटली चेंज कर दिया है, नए नए कोर्सेज उसमें इंक्लूड किए गए हैं और ऑलरेडी इन सारे कोर्सेज के ऊपर हमारी बहुत सारी वीडियोस अवेलेबल है। आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, आपको BCOC से रिलेटेड सारी की सारी वीडियोज आपको मिल जाएंगी, है ना। तो आज हम करने वाले हैं BCOLA BCOLA 138, जिसका नाम है बिजनेस COMMUNICATION। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, BCOM से रिलेटेड है। तो मैं चाहूंगा कि आप इस वीडियो को पूरा देखना ताकि आपको पूरी जानकारी मिल पाए, ठीक है। तो जैसा कि आपको थंबनेल देख के भी समझ में आ गया होगा कि आज का हमारा टॉपिक जो होने वाला है वो होने वाला है कि COMMUNICATION क्या होता है और उसका क्या महत्व है, right. So this is a topic which, uh, which we are going to discuss in this particular video. I hope you, uh, you will like it. अगर आपको पसंद आता है तो प्लीज लाइक, कमेंट और शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, एंड सब्सक्राइब कर लो हमारे चैनल को अगर आप नए हो, और बेल आइकन दबा दो ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन जो है वो सबसे पहले मिलती रहे। तो आज हम बात करने वाले हैं इस कोर्स के बारे में जिसका नाम है BCOLA 138 Business COMMUNICATION। ये हमारा सब्जेक्ट का नाम है, राइट। अब चलते हैं नीचे की तरफ, आज का जो हमारा टॉपिक है उसको देख लेंगे। देखो आपका कंटेंट में ये है, यूनिट 1 आज हम करने वाले हैं एंड इंट्रोडक्शन टू COMMUNICATION, ठीक है। ये हमारा आज का जो है पेपर होने वाला है, लेसन होने वाला है मेरा मतलब है, ठीक है। नीचे की तरफ चलते हैं, ये रहा हमारा लेसन, यहाँ से स्टार्ट हो जाता है introduction to COMMUNICATION। So first of all हम बात करेंगे कि COMMUNICATION क्या होता है, फिर हम बात करेंगे IMPORTANCE ऑफ COMMUNICATION। ये दोनों ही क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, और आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि ये क्वेश्चन जो है एग्जामिनेशन में आए। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले COMMUNICATION क्या चीज होती है भाई, इसको पहले जान लेते हैं। तो COMMUNICATION का मतलब इन जनरल अगर मैं बात करूं तो जैसे कि मैं आपके साथ अभी क्या कर रहा हूं, मैं आपके साथ अभी कम्युनिकेट कर रहा हूं, मैं आपको कुछ ऐसी चीजें बता रहा हूं जो कि आपके लिए जरूरी है, जो आपको समझनी चाहिए, जो आपको जाननी चाहिए, जिससे आपका जो है इन फ्यूचर में जो भी एग्जामिनेशन आप दो उसमें आपको इजी हो, है ना। तो COMMUNICATION का मतलब यही है कि क-, मैं कोई मीनिंगफुल बात आपसे कह रहा हूं जो कि आप समझ पा रहे हो और उसको एक तरीके से इंप्लीमेंट कर पा रहे हो, है ना। अब मेरी बात कुछ भी हो सकती है, जैसे मैं अभी you know study से रिलेटेड बात कर रहा हूँ, सपोज मैं कभी अपनी फीलिंग आपके साथ शेयर करूँ, या मेरी जो सोच है किसी पर्टिकुलर चीज को लेकर के मैं उसके उस चीज के बारे में आपसे बात करूं, सो, कुछ भी हो सकता है, बट एक मीनिंगफुल COMMUNICATION, एक मीनिंगफुल बातचीत होनी चाहिए दो लोगों के बीच में, उसे हम कहेंगे COMMUNICATION, है ना। अब COMMUNICATION देखो वर्बल नॉन वर्बल दोनों तरीके का होता है। हो सकता है कि मैं आपको बोल रहा हूँ तो आपको समझ में आ जा रहा है, समटाइम्स जब व्यक्ति आपके सामने खड़ा हो और आप उससे बात नहीं भी करोगे, आप अगर उसको इशारे करोगे तो उसको भी सम-, समझ में आएगा, तो वो भी एक तरह का COMMUNICATION हुआ, लेकिन उसको हम बोलेंगे नॉन वर्बल, because यहाँ पे आपकी बातचीत जो है नहीं हो रही है, राइट। तो ये बात यहाँ पे है। अब देख लेते हैं कि बुक्स में क्या है, डिटेल में पढ़ेंगे इसके बारे में। सो, Oxford English Dictionary defines communication as imparting or exchanging of information by seeking, writing or using some other medium, है ना। आप क्या कर रहे हो, इम्पार्ट कर रहे हो या फिर एक्सचेंज कर रहे हो अपने इंफॉर्मेशन को, कैसे, बोल करके, लिख करके या अलग you know माध्यमों का इस्तेमाल करके। द सक्सेसफुल कम्युनिंग और sharing of ideas and feelings. देखो सक्सेसफुल यहाँ पे बोला गया, अगर सपोज मैं आपको कुछ बोल रहा हूँ और आपको वो चीज समझ में नहीं आ रही है तो ये COMMUNICATION काम नहीं कर रहा है। COMMUNICATION का आप तब करेगा जब मैं आपसे कोई मीनिंगफुल बात बोलूंगा और आपको वो सारी चीजें समझ में आएंगी, उसे हम कहेंगे प्रॉपर COMMUNICATION, राइट। वही बात यहाँ पे बोली गई, या फिर तो बोल के करो या फिर तो लिख के करो या फिर अलग अलग माध्यम, मतलब जो सांकेतिक माध्यम होते हैं, सिंबल के माध्यम से आप COMMUNICATION कर सकते हो। So according to Harold D Lasswell, an act of communication can be described in a convenient way of answering the following questions, है ना। आप अगर इन सारे क्वेश्चंस को आंसर करोगे तो आपको समझ में आ जाएगा according to Harold D Lasswell कि एक्ट ऑफ COMMUNICATION क्या होता है। तो कौन, किसने क्या कहा, किस चैनल से क्या कहा, क्या कहा, किसको कहा और किस इफेक्ट के साथ कहा, है ना। इसको अगर आप समझ जाओगे तो आपको COMMUNICATION समझ में आ जाएगा। अब देखो यहाँ पे रिसेंट सिनेरियो के अकॉर्डिंग जो है COMMUNICATION बताने की कोशिश की गई है। मैं चाहूंगा कि आप इसको अच्छी तरीके से देखो, ये पूरा मैं आपको समझाऊंगा, उसके बाद हम चलेंगे IMPORTANCE की तरफ। So communication involves two or more person who exchange their views. तो COMMUNICATION में दो या दो से अधिक लोगों का होना बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि आपस में अपने व्यूज को एक्सचेंज करेंगे, अपने आइडियाज को एक्सचेंज करेंगे, अपने प्लान्स को एक्सचेंज करेंगे, फेस टू फेस इंटरेक्शन करके, सच एज इन मीटिंग, जैसा कि मीटिंग में होता है, या फिर मीडिया के थ्रू, जैसे कि मैं अभी मीडिया के थ्रू कर रहा हूँ, है ना। तो in modern times the information technology has revolutionized the process of transmitting communication by making a variety of media available which are much faster and more effective than the older methods, है ना। तो अभी के टाइम में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के हेल्प से इस एक तरीके से COMMUNICATION को एक तरीके से रिवॉल्यूशनाइज्ड कर दिया गया है, क्रांति आ गई है, जिसमें आप जो है डिफरेंट डिफरेंट मीडिया का इस्तेमाल करके you know लोगों के साथ बहुत ही फास्टर और बहुत ही इफेक्टिव वे में बातचीत आप कर पा रहे हो, है ना। और पुराने तरीके आप इस्तेमाल नहीं कर रहे हो उतना, such as letter writing और taking and class classical telephone. अब ये सारी चीजें जो है पहले चला करती थी, अब तो खत्म ही हो गई हैं, है ना। New people new people prefer to use smartphones, WhatsApp, Skype, Twitter, Facebook, Instagram etc for communicating, है ना। जैसे कि मुझे सपोज अपने दोस्तों को किसी पार्टी में बुलाना रहे तो मैं व्हाट्सएप में जाऊंगा, अपने ग्रुप में मैसेज करूंगा कि चलो दोस्तों आज हो जाए पार्टी मेरी तरफ से, मिलते हैं हम लोग, है ना। तो इस तरह के COMMUNICATION वहां पे हो रहे हैं। These communications are, these channels are in, uh, internet based. The electronic mail has replaced the classical letter writing as a, as it is not only the uh, only much faster but also provides the possibility of sending other document as attached files. अब यहाँ पे जो बात बोली गई वो ईमेल की बात बोली जा रही है कि जैसा कि आपको पता है कि ईमेल में आप एक साथ बहुत सारे लोगों को लेटर लिख सकते हो, ईमेल कर सकते हो, है ना। जनरली जब पहले लोग लिखा करते थे, मुझे याद है जब मैं, मैं मम्मी के लिए you know चिट्ठियां लिखा करता था।
तो you know आपको वो लिखना होता था, फिर उसको पोस्ट ऑफिस में जाकर डालना होता था ड्रॉप बॉक्स में, फिर वो जाता था, फिर वहाँ पहुँचता था, काफी दिन लगते थे, फिर वहाँ से रिटर्न रिप्लाई आता था। तो इस तरह की चीजें पहले होती थी, लेकिन अभी जब से इंटरनेट स्टार्ट हुआ है, जब से ईमेल आया है, तब से आप लेटर को you know बहुत आसानी से लिख लो, तुरंत पहुँच जाएगा, तुरंत आपको रिप्लाई भी आ जाएगा, और एक साथ आप बहुत सारे लोगों को आप ईमेल भेज सकते हो, ये भी एक ऑप्शन है वहाँ पे, है ना। तो ये इसके कारण जो एक तरीके से रिवॉल्यूशनाइज्ड हो गया है। Furthermore, if the same communication and documents are to be sent by many recipients, the copy CC of the mail can be sent to all by a click of the mouse. समझ रहे हो, सिर्फ एक क्लिक आपने माउस के ऊपर किया, जैसे कि मैं कभी करते रहता हूँ, क्लिक मैंने किया और वो मेल जो है सबके पास चला गया एक ही बार में। तो ये कितना अच्छा तरीका है आप बताओ, है ना। तो इसे हम कहेंगे COMMUNICATION, है ना। यहाँ पे देखो एक फिगर के माध्यम से समझाने की कोशिश की, की गई है। इंटरनल COMMUNICATION जो होता है सबसे पहले सुपरविजर होता है, वो कोवर्कर्स को बताता है, कोवर्कर्स अपने सबॉर्डिनेट्स को बताता है, बताता है। इस तरीके से चीजें जो यहाँ पे चैनल वाइज काम करती हैं, है ना। तो इसमें और डिटेल में मैं नहीं जा रहा। अच्छा, दस ये वाला मैं कर लेता हूँ ताकि आपको कंप्लीट हो जाए। अच्छा, दस COMMUNICATION स्टार्ट्स फ्रॉम सेंडर। एक COMMUNICATION जो है सेंडर से स्टार्ट होता है, मतलब जो COMMUNICATION स्टार्ट कर रहा होता है, जैसे कि मैं सेंडर हूँ, आप रिसीवर हो, है ना। In context of a business enterprise, business enterprise के बारे में हो सकता है इंटरनल COMMUNICATION में originate from the director और द मैनेजर और द ग्रुप लीडर। आप अगर किसी बिजनेस में काम कर रहे हो तो देखना जो मैनेजर होता है, जो ग्रुप लीडर होता है, वो ऊपर से मैसेज करता है, आपको बताता है कि आपको जो है इस तरीके से काम करना है, है ना। तो वो क्या कर रहा है, वो आपके, आपके साथ कम्युनिकेट कर रहा है by interacting face to face और by interacting on social media और मीडिया और एनी काइंड ऑफ मीडिया, है ना। तो वो एक तरीके से करता है। It may originate from lower level of the hierarchy, so as such, such as co-worker और subordinate who may seek information, clarification और seeking redressal of the some grievances, है ना। यहाँ पे क्या बोली गई कि इस बात कभी-कभी क्या होता है कि जो, जो चीज जो ऊपर से आ रही है वही चीज नीचे से भी जा सकती है, कि समटाइम्स आपने लोअर लेवल से जो आपकी हायरार्की है उसको आपने इस्तेमाल करते हुए एक तरीके से कम्युनिकेट किया, और इस कम्युनिकेट करने के साथ जो है आपको you know चीजें जो है इन्फॉर्मेशन आप शेयर कर रहे हो, क्लैरिफिकेशन मांग रहे हो किसी टॉपिक के ऊपर, या फिर आपको किसी तरह की कोई प्रॉब्लम हो रही है तो उसको लेकर के आपने ग्रीवियंस एक तरीके से रिकॉर्ड करा है, तो आप वो बातें पहुँचा रहे हो, कम्युनिकेट कर रहे हो। सो ये सारी चीजें जो है COMMUNICATION में होती हैं। I hope कि आपको COMMUNICATION पूरी तरीके से समझ में आ गया होगा, है ना। अब हम बात कर लेते हैं IMPORTANCE ऑफ COMMUNICATION के बारे में, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि इसका क्या महत्व है। देखो IMPORTANCE इसका किस तरीके से, अगर मैं बात कर रहा हूँ आपसे और मुझे आपको कोई जानकारी आप तक पहुंचानी है तो बिना बात किए मैं आपको नहीं पहुँचा सकता वो जानकारी, है ना। तो मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो सबसे बड़ी तो बात ये हो रही है कि मैं जो भी चीजें आपके आपको कहना चाह रहा हूँ, जो भी चीजें आप तक पहुंचाना चाह रहा हूँ, वो चीजें आप तक बहुत आसानी से पहुँच रही है, आप उसके अकॉर्डिंग जो है खुद को प्रिपेयर करके एग्जाम में बहुत अच्छे तरीके से दे पा रहे हो। सो COMMUNICATION का IMPORTANCE जो है वो बहुत ही ज्यादा है, बहुत ही ज्यादा है, ठीक है ना।
तो देखते हैं बुक में क्या है। Globalization has introduced fierce competition in almost every walk of life including business, है ना। Any globalization can not survive without effective और वाइब्रेंट COMMUNICATION सिस्टम, है ना। तो ग्लोबलाइजेशन के कारण एक तरीके से कंपटीशन जो है वो बहुत ही फियर्स हो गया है और तकरीबन हर एक आपकी जिंदगी के जो भी जितने भी पहलू हैं वो हर पहलू में जो है आप इफेक्टिव COMMUNICATION घुस गया है। अगर आपके ऑर्गेनाइजेशन को सर्वाइव करना है तो आपको एक इफेक्टिव और वाइब्रेंट COMMUNICATION सिस्टम के साथ काम करना होगा, अदरवाइज आपकी सिस्टम जो ऑर्गेनाइजेशन है वो काम नहीं कर पाएगा। Effective COMMUNICATION system establishes not only perfect coordination among the staff of the organization but also enhances its ability to make connects with the, uh, with its clients, seek their orders and, uh, comply with the, uh, same promptly, है ना। अगर आपका इफेक्टिव COMMUNICATION सिस्टम बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव होगा तो आप क्या कर पाओगे, आप अपने स्टाफ के साथ बहुत ही आसानी से कोऑर्डिनेट कर सकते हो, आप अपने जो क्लाइंट्स हैं उनके साथ बहुत आसानी से कॉन्टैक्ट कर सकते हो, उनके ऑर्डर्स ले सकते हो और उनके ऑर्डर को सही टाइम पे आप पूरा भी कर सकते हो। तो ये सबसे बड़ा महत्व है IMPORTANCE का। एडवर्टाइज इट्स प्रोडक्ट्स क्विकली, है ना, ये सारी चीजें देखो आप कर सकते हो। COMMUNICATION अगर आपका नेटवर्क अच्छा रहे तो कंपनी जो है अपने प्रोडक्ट्स को एडवर्टाइज बहुत अच्छे तरीके से कर सकती है, आइडेंटिफाई कर सकती है अपने मार्केट्स को यू नो स्पीडली, और जो है एक तरीके से जो बायर है उसको एक तरीके से एग्रेसिवली अपने सामान को बेच सकती है, अपने टर्नओवर को बढ़ा सकती है प्रॉफिट बढ़ा करके, है ना। In this scenario the company, the employees of the company are also motivated because, because a part of increased profit may given to them in the form of bonus और एक्स्ट्रा परक्यूजर्स। तो इस केस में जो, जो लोअर लेवल के जो एम्प्लॉइज होते हैं वो भी बहुत ज्यादा एक्साइटेड होते हैं कि अगर हम काम अच्छे तरीके से कर सक करें तो हो सकता है कि हमें बोनस मिले, एक्स्ट्रा जो बेनिफिट है, जो परक्यूजर्स है वो हमें मिल सके। Thus a good COMMUNICATION system keeps everybody in high spirit. तो अच्छा COMMUNICATION सिस्टम अगर होगा तो वो हर एक व्यक्ति को बहुत ही यू नो मोटिवेटेड रखेगा काम करने को लेकर के, वो काम भी बहुत अच्छे तरीके से करेंगे, राइट। कोविड नाइनटीन पेंडेमिक के बारे में बोला गया है यहाँ पे। ये बुक बहुत ही रिसेंट है, बुक्स में चेंज हुए हैं जैसा कि मैंने आपको बताया था, तो इसके बारे में भी थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं। The employees with good COMMUNICATION network succeed in delivering their instructions guidelines to the employees in clear terms, है ना। अगर COMMUNICATION नेटवर्क आपका अच्छा हो तो आप जो भी बात अपने बत-, अपने एम्प्लॉइज को बताना चाह रहे हो वो बहुत ही आसानी से, बहुत ही आसान शब्दों में उनको पहुंचा पाओगे और, अ, यू नो एक, एक, एक तरीके से उनको एनर्जाइज या फिर मोटिवेट कर पाओगे ताकि वो अपना काम जो है बेस्ट तरीके से अपने ऑर्गेनाइजेशन के लिए करें। For long run they became valuable assets of the organization, क्योंकि लॉन्ग रन में जो है COMMUNICATION ही जो है आपके लिए एक बहुत ही बड़ा एसेट के रूप में आता है। The utmost relevance of effective COMMUNICATION system was immensely realized during the COVID-19 pandemic. आपको पता ही है कि कोविड नाइनटीन पेंडेमिक में अगर COMMUNICATION सिस्टम बेहतर नहीं होता तो हम लोगों तक हेल्प नहीं पहुंचा पाते, लोगों को हेल्प नहीं कर पाते, है ना। तो COMMUNICATION सिस्टम बेहतर होने के कारण, दुरुस्त होने के कारण ही कोविड नाइनटीन पेंडेमिक के सिचुएशन में भी हम यू नो बहुत अच्छे से काम कर पाए। हालाँकि बहुत लोगों की डेथ हुई इसमें और इसके लिए मेरे ख्याल से पूरा देश ही आ, माफी मांगना चाहेगा, बट फिर भी हम लोगों ने अगर अच्छे तरीके से काम नहीं करा होता, COMMUNICATION अगर अच्छा नहीं होता तो हो सकता था कि ये सिचुएशन और भी ज़्यादा वर्स हो सकती थी, है ना। तो ये एक IMPORTANCE है जो कि कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के टाइम में भी हमें दिखाई दिया। A strong communication network in an organization contributes to the following five manners, है ना। तो पांच तरीके मैं बताऊंगा जिसके जरिए आप जो है ये गेस कर पाओगे, समझ पाओगे कि किस तरीके से COMMUNICATION जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है हमारे डेली लाइफ में, चाहे वो बिजनेस में हो या फिर किसी भी चीज में हो। So building an effective team, अगर आपको एक इफेक्टिव टीम बिल्डअप करनी है तो COMMUNICATION का होना बहुत इंपॉर्टेंट है। या वाइस वर्सा बोलूं, अगर आपको COMMUNICATION आपकी अच्छी होगी तो आप एक अच्छी you know effective team भी आप डेवलप कर पाओगे। When members of a team are able to communicate effectively and exchange their ideas freely, they develop, develop mutual trust. It result in building an effective team environment. वही बात यहाँ पे बोली गई कि जब मेंबर्स अच्छे तरीके से कम्युनिकेट कर पाएंगे, अपने आइडियाज को फ्रीली एक्सचेंज कर पाएंगे, तो उनके बीच में एक म्यूचुअल ट्रस्ट जो है वो डेवलप होगा और आगे जा करके जो बिजनेस का जो फर्म है वो बहुत ही अच्छे तरीके से इफेक्टिव टीम क्रिएट कर पाएगा और अच्छे तरीके से काम कर पाएगा, है ना। Imparts everyone a voice, है ना। COMMUNICATION सिस्टम में एक फायदा यह होता है कि सभी लोगों को बोलने की अनुमति दी जाती है, सभी लोग अपनी बात को अच्छे तरीके से रख पाते हैं। With effective communication communication system in place, everyone has the possibility of expressing his or her ideas and offer suggestions, है ना। तो एक तरीके से हर एक व्यक्ति के पास ये पॉसिबिलिटी होगी कि वो अपने आइडियाज को एक्सप्रेस कर सके और सजेशंस को ऑफर कर सके। It includes a sense of belonging and self esteem. और जब आप ऐसा कर पाते हो तो लोगों के मन में एक तरीके से ऐसा लगता है कि वो इस संस्था से जुड़े हुए हैं, वो संस्था जो है उनके बारे में सोचती है, उनका मान रखती है, है ना। उनका सेल्फ एस्टीम के ऊपर एक तरीके से आप असर डालते हो, जिसके कारण वो जो है बहुत ही इफेक्टिवली काम कर पाते हैं और करते हैं, है ना। Seed of innovation, communication system जो है वो सीड ऑफ इनोवेशन होता है। आपको पता यकीन नहीं होगा कि अभी भी बहुत सारे ऐसे आविष्कार हैं जो कि हो सकते हैं, लेकिन अभी you know COMMUNICATION ठीक तरीके से नहीं हो पाया। पहले के लोगों ने किताबों में लिखा तो था बहुत सारी चीजों को, उसी के ऊपर काम करके जो है बहुत सारे आविष्कार हुए हैं, लेकिन अभी भी बहुत सारी चीजें हैं जो कि अगर प्रॉपर COMMUNICATION में होती, वीडियो रिकॉर्डिंग होती या अच्छे तरीके से उनका लिखना होता, तो डेफिनेटली अभी और भी हम इनोवेशन अच्छे तरीके से कर पाते। तो अगर आप free exchange of ideas and suggestions करोगे तो यहाँ पे इनोवेशन और जो न्यू स्ट्रेटेजीज हैं उसको बनाने में भी या उसको पनपने में भी बहुत ज्यादा हेल्प मिलेगी। तो सीड ऑफ इनोवेशन एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Fast remedial action, communication system अच्छा होने से आप एक रिमेडियल एक्शन बहुत ही जल्दी से ले पाते हो, है ना। An effective communication network helps in identifying any malfunctioning in the system, है ना। अच्छा COMMUNICATION सिस्टम अगर होगा तो किसी भी तरह की मैलफंक्शनिंग अगर आपके सिस्टम में हो रही होगी, मैलफंक्शनिंग का मतलब है कि आपका जो फंक्शन है वो ठीक तरीके से काम नहीं कर रहा ड्यू टू सम एरर और ड्यू टू सम बग, है ना, तो उसको जो है आप ठीक कर पाओगे अगर आपका इफेक्टिव COMMUNICATION सिस्टम होगा तो। An effective communication network helps in identifying the malfunction in the system at any level. Remedial action can be taken at, uh, Remedial action can be taken well in time, है ना। अगर आपको पता रहेगा कि क्या प्रॉब्लम है, मेल फंक्शन जो हो रहा है वो क्यों हो रहा है, तो आप डेफिनेटली जो एक्शन है वो भी आप सही टाइम पे ले पाओगे, और वो तभी पॉसिबल है जब एक अच्छा COMMUNICATION सिस्टम आपके ऑर्गेनाइजेशन में काम करेगा। और ये जो एक तरीके से बूस्ट करता है आपकी ऑर्गेनाइजेशन की ग्रोथ को, है ना। और आखिरी पॉइंट करवा देता हूं, फिर ये टॉपिक हमारा खत्म हो जाएगा। उसके बाद है परफेक्ट कोऑर्डिनेशन। तो COMMUNICATION के कारण कोऑर्डिनेशन भी बहुत डेवलप होता है, अच्छे तरीके से कोऑर्डिनेट कर पाते हैं लोग एक दूसरे के साथ, क्योंकि COMMUNICATION सिस्टम बहुत मजबूत होता है, राइट। तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आइए देख लेते हैं। The cumulative effect of all the four factors described above is that there is a perfect coordination from the management to the lowest cadre. They are all in use unison unison seizing every opportunity for the benefit of the organization. जो बात यहाँ पे बोली गई वो ये है कि जो COMMUNICATION इफेक्ट है, जो क्यूमुलेटिव इफेक्ट है, इन सारे के सारे फैक्टर्स का जो हम लोगों ने ऊपर पढ़ा, उसका वो अच्छा इसीलिए है क्योंकि लोगों के बीच में एक अच्छा कोऑर्डिनेशन है, और वो कोऑर्डिनेशन अच्छा तभी हो पाएगा जब आपके पास COMMUNICATION अच्छा होगा। जब मैनेजमेंट से लेकर के नीचे के जो भी आपके लेवल्स के अधिकारी हैं या फिर जो एम्प्लॉइज हैं, उन तक अगर आप कोऑर्डिनेशन ठीक तरीके से कर, करना चाहते हो तो वो COMMUNICATION ही एकमात्र जरिया है जिसके जरिए आप उसको you know एक तरीके से अचीव कर सकते हो। तो ये एक तरीके से बहुत अच्छे तरीके से काम करता है। तो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को कोऑर्डिनेशन में काम करने के लिए, आई मीन कोऑर्डिनेशन में काम करने के लिए, यस, कोऑर्डिनेशन में काम करने के लिए आपको एक अच्छे COMMUNICATION सिस्टम की जरूरत पड़ती है, और COMMUNICATION सिस्टम जितना अच्छा होगा आपका COMMUNICATION उतना अच्छा होगा, और आपकी कंपनी को उससे बहुत फायदा मिलेगा, और आपकी कंपनी जो है बहुत ही ज्यादा बड़ी हो पाएगी। ठीक है, so this is the end of this video. I hope कि आपको पसंद आया होगा ये वीडियो। अगर आपको पसंद आया है भाई तो प्लीज लाइक, कमेंट और शेयर करो। मिलते हैं अगले वीडियो में। अब सर, सर मुझे ये मत बोलना कि सर आप बहुत स्पीड से पढ़ाते हैं, भाई स्पीड नहीं पढ़ाऊंगा तो सिलेबस कंप्लीट नहीं होगा। और स्पीड पढ़ने की आदत डालो, क्योंकि इन फ्यूचर में जाकर के ना स्पीड ही पढ़ने से आप जो है आगे बढ़ पाओगे। स्लो पढ़ के ना किसी को कुछ फायदा नहीं हुआ आज तक, है ना। तो जितना ज्यादा से ज्यादा हो सके स्पीड में पढ़ने की कोशिश करो, ताकि आपको सारी चीजें you know स्पीड में आप कर पाओ, है ना। कभी कभी होता है कि समझ में नहीं आता, लेकिन फिर भी आप स्पीड में पढ़ो, है ना। या फिर एक बार आप स्लो पढ़ो लेकिन उसके बाद फिर स्पीड कर लो खुद को। आपको अगर जिंदगी के रेस में आगे रहना है, पढ़ाई की रेस में आगे रहना है, तो आपको अपनी स्पीड बढ़ानी होगी, राइट। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखो, बाय, थैंक यू।